अभी वो तीस साल का है और आ, मतलब बचपन से जब जैसे हर पेरेंट्स चाहते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए बेहतर से बेहतर चीज़ करें, तो मैं चाह रहा था कि मैं उसके लिए जब वो स्कूल वूल जाए, कहीं भी घूमने जाए, मैं गाड़ी ले लूँ। आज तक उसने मुझको अलाउ नहीं किया गाड़ी लेने के लिए। वो आज तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करता है, बस में जाता है, ट्रेन में जाता है। अभी दो तीन महीने पहले वो पौंडीचेरी में था, उसने कहा पापा मैं जा रहा हूँ बैंगलोर, मेरे दोस्त की शादी है। तो ऐसे फ्लाइट कितने बजे की है? He said नहीं मैं ओवरनाइट बस में जा रहा हूँ, स्टेट बस में। तो उसका टोटली अपना अपना खुद का अंदाज है। He is a very independent person, he likes to live life in his own way and I am very proud of him because he wants to be a self made person. तो वो खुद अपने आप हर चीज़ करता है, वो थिएटर करता है, वो पिछले चार पाँच साल से थिएटर कर रहा
तो इंट्रोवर्ट है तो थिएटर कैसे?
है। इंट्रोवर्ट है, क्रिएटिव है, लेकिन वो मतलब पार्टी वार्टी में नहीं जाता। <laughs> काम में इंट्रोवर्ट नहीं, वो काम में एकदम जोश में काम करता है, लेकिन ज़्यादा बाहर नहीं जाता। But, but something happened in his life actually which changed him.
Hmm
Uh, and it's a very odd thing, बहुत छोटी चीज़ भी है। जब वो कॉलेज इसने ज्वाइन किया ग्यारहवीं में, तो uh, बड़ी अच्छे मार्क्स लाए थे, उसको टॉप कॉलेज में गया, लेकिन मुझे फिक्र थी इसी बात की। लेकिन एक हफ्ते में मैंने देखा कि उसका बिहेवियर चेंज हो रहा है धीरे धीरे, और मैंने पूछा कि क्या हुआ, तो उसने एक क्लब ज्वाइन किया, रोट्रैक्ट क्लब, जैसे रोटरी क्लब होता है ना, वैसे रोट्रैक्ट क्लब ज्वाइन किया उसने।
हम्म।
और उस रोट्रैक्ट क्लब ज्वाइन करने के बाद उसमें इतनी एक्टिविटीज़ होते हैं, वो सोशल चीज़ें ऑर्गेनाइज करते हैं बच्चे, कॉलेज के इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन में कुछ उनके चार सौ इवेंट्स होते हैं। वो एक साल में मैंने उसमें बदलाव देखा, वो एक साल में। I think that meeting children his age, interacting with them, working on the streets with everyone really made him confident and, and, uh, that is a big change in him.
तो आपने तो अट,
तो वो इतना इंट्रोवर्ट था कि मुझे तकलीफ होती थी, लेकिन अब मुझे लगता है कि वो सही हो गया, उसने फिल्म प्रोड्यूस कर ली, अब तो टेंशन ही नहीं है। हाँ।
आपने 18 साल की उम्र में काम करना शुरू कर दिया था।
मैं, मैं अट्ठारह साल का था, मैं, मैंने एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर काम शुरू किया था मेरे चचा जान के साथ। अट्ठारह बरस का था मैं जी।
और उस कैमरा पे आते हुए तो आपको 50 साल हो गए।
आ, नहीं मैं, अच्छा हाँ, एज अ चाइल्ड एक्टर मैंने फिल्म की थी, उसको गिनता नहीं हूँ मैं, उसको नहीं गिनता हूँ मैं।
हाँ, वो
क़यामत से क़यामत तक आई थी अट्ठासी में, और अब हो गया तेईस, ऑलमोस्ट थर्टी फाइव इयर्स हो गए हैं I think.
हाँ,
हाँ, थर्टी फाइव इयर्स हो गए हैं एज एन एक्टर।
तो वो आप अपना 18 साल के aamir khan और 18 साल के जुनैद में इतना फर्क देखते हैं?
ओह <laughs> हाँ, ये अच्छा सवाल है। मैं क्या फर्क है तो जुनैद, एक्चुअली जुनैद में आ, वो रीना और मेरे कॉम्बिनेशन है।
हम्म।
He is very hard working, very organised, very dependable. ये सारी चीज़ें हैं जो मेरे मेरे अंदर एक मस्तीखोरपना है, वो उसमें थोड़ा कम है। वो रीना के साथ थोड़ा वो सोबर है <laughs> रीना के स्टाइल में। I like to be playful, that's the only difference I think between us right now. शायद वो भी खत्म हो जाए आने वाले सालों में।
आप जो इतनी फिल्मों में पिता बने
हम्म, हम्म।
और आम, शायद कम ही इतने बड़े सुपरस्टार रहे हैं जो इतनी कम उम्र में भी पिता के रोल निभाते आए, चाहे वो राजा हिंदुस्तानी रहा हो या आम, तारे ज़मीन पे पिता नहीं थे लेकिन बच्चों के लिए साथ ही फिल्म थी, और दंगल तक खैर।
हाँ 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 जी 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 जी।
तो फिल्म में जैसे पिता थे आप और असल में जैसे पिता हैं उसका
खैर फिल्मों में तो हम किरदार का किरदार निभा रहे हैं। दंगल में मैं महावीर फोगाट जी का रोल कर रहा था, तो वो जो किरदार है, जिस किस्म के सीन है, मैं वैसा, मैं एज अ फादर मैं एक्चुअली काफ़ी रिलैक्स्ड हूँ। मैं बहुत बहुत
नहीं, पर अभी जब आपने इस इस ब्रेक के दौरान अपने आप को पाया तो कभी लगा कि ये फिल्मों के किरदार में थोड़ा अलग कर सकता था?
हाँ हाँ अच्छा, ऐसे नहीं, फिल्मों के किरदार तो मुझे हर फिल्म जब रिलीज होती है तो उसके एक दो साल बाद जब मैं फिल्म देखता हूँ तो मुझे लगता है उसमें सारी कमियां मुझे नजर आती हैं, या जो मेरे नज़र से लगता है कि अब ये ऐसे होना चाहिए था, वो सीन मुझे ऐसे करना चाहिए था।
हम्म। कोई कुछ अच्छा नहीं लगता।
अपने काम में मुझे बहुत खामियां दिखती हैं एक साल के बाद, तो फिर मैं अपनी फिल्में देखना बंद कर देता हूँ।
हम्म।
मैं नहीं देख पाता अपनी फिल्में, मुझे बड़ी उलझन होती है, मुझे बड़ी कोफ्त होती है कि यार ये सीन काश ये रीशूट हो जाए, हम्म, कोई ये देख दोबारा नहीं देखे, ये सीन बेटर होना चाहिए। तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब मैं अपनी पुरानी फिल्में देखता हूँ, तो मैं अवॉइड करता हूँ, मैं देखता नहीं।
लोग आके बोलते नहीं अंदाज अपना अपना में ये था वहाँ।
हाँ नहीं, लोग तारीफ करते हैं, मुझे खुशी होती है कि उनको अच्छी लग रही है, बट मुझे अच्छी नहीं लगती तो मैं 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 देख नहीं पाता।
हाँ।
मैं बड़ा क्रिटिकल हूँ अपने काम के बारे में, जो अच्छी बात भी है, जो अच्छी बात भी है।
हम्म। इसीलिए परफेक्शनिस्ट कहते हैं आपको।
परफेक्शनिस्ट तो पता नहीं, वो ये मीडिया ने छाप डाल दी है मुझ पे। एक्चुअली मैं परफेक्शनिस्ट नहीं हूँ, क्योंकि परफेक्शनिस्ट वो होता है जो बाल की खाल में जाता है ताकि वो चीज़ एग्जैक्टली वैसे ही हो।
हम्म। हम्म।
मेरी सोच ऐसी नहीं है। मुझे लगता है कि कहानियों में मैजिक चाहिए, हमें जादू चाहिए, और सीन में जब आप शॉट दे रहे हो ना, तो उस वक्त कभी-कभी जादू हो जाता है, और उस जादू के पीछे मैं मैं दौड़ता हूं एज एन एक्टर कि वो जादू होना चाहिए। और so I I think I am more passionate than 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 perfectionist. कभी-कभी चीजें परफेक्ट नहीं होती, लेकिन वो दिल को छू लेती हैं, और वो मैं उस चीज को उस उसके पीछे मैं दौड़ता हूं, उसके खोजता हूं।
तो फिर आपको तो फिर आपको रिग्रेट क्यों है कि आ, आप परफेक्ट फादर नहीं थे? अब उस परफेक्शन को क्यों छूना चाहते हैं?
नहीं, रिग्रेट ये नहीं कि मैं परफेक्ट फादर नहीं था।
हम्म।
परफेक्ट फादर तो मैं शायद बन भी नहीं सकता हूं, कोई नहीं बन सकता, लेकिन रिग्रेट ये है कि जो मैं कर सकता था वो शायद मैंने नहीं किया। अब मुझे एहसास हो रहा है कि वो वक्त, देखिए मैं आपको बताऊं, अभी से जुनैद अभी तीस साल के हैं, आयरा पच्चीस की हैं।
चार साल की आयरा मेरे को वापस, मुझे वापस नहीं मिलने वाली, पाँच साल का जुनैद मुझे वापस नहीं मिलेगा। तो वो जो वक्त निकल गया है वो निकल गया है। तो मुझे लगता है कि हम सबको इसके बारे में अवेयर होना चाहिए कि भाई हम अपना वक्त, दिन में चौबीस घंटे होते हैं, आठ घंटे हम सोते हैं, चार घंटों में हम अपना खाना वाना काम करते हैं, बारह घंटे होते हैं हम काम करते हैं। अब जो बाकी का जो तीन चार घंटे बचते हैं उसका हम क्या इस्तेमाल करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हम किस चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वक्त ऐसा निकलता है रेत की तरह, तेज़ी से निकलता है, और जब तक आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बना दें उस चीज़ को, फिर वो चीज़ होती नहीं। तो ये मुझे समझ में आया है। तो अब मैं बड़ा केयरफुल हूँ कि मैं अपना वक्त किसके साथ बिता रहा हूँ, क्यों बिता रहा हूँ, मुझे इस वक्त अम्मी के साथ रहना है या, या ये चीज़ ज़रूरी है। तो मैं बड़ा माइंडफुल हो गया हूँ। <laughs>
ये ऐसा लग रहा है जैसे वो साइकोलॉजी की सारी किताबें आप हाँ।
हाँ, नहीं नहीं, मैं मैं दो साल से थेरेपी भी कर रहा हूँ और मुझे बड़ा उसमें मज़ा आ रहा है, मुझे बड़ा फ़ायदा हो रहा है।
अच्छा।
आई थिंक that जब हमें कोई जज्बाती या मेंटल स्ट्रेस होता है, टेंशन होता है, तो हम ट्रेंड नहीं होते। अभी मैंने कल ही वीडियो बनाया आयरा के साथ, मैं आप वही वीडियो में बता दूं आपको कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो हम खुद नहीं कर पाते।
हम्म।
हमको टेबल बनानी है, हम कारपेंटर को बुलाते हैं, तबीयत ठीक नहीं है हम डॉक्टर को बुलाते हैं, हर काम हम खुद नहीं कर पाते। बहुत सारे काम हैं जिसके लिए हमको किसी की मदद लगती है जो उसमें ट्रेंड है, जो जानता है। इसी तरह जब हमें जज्बाती तौर पे तकलीफ होती है तो कुछ लोग ट्रेंड होते हैं उसमें आपको हेल्प करने के लिए, साइकोलॉजिस्ट हैं, थेरेपिस्ट हैं, वो ट्रेंड हैं उसमें, और उसमें कोई शर्म नहीं होती। जब हम कारपेंटर को बुलाते हैं हमको शर्म थोड़ी होती है, या हम बाल कटाने जाते हैं हमको शर्म थोड़ी होती है। तो इसी तरह जब आपको ज़रूरत पड़े किसी की मदद की, तो यही हमने वीडियो कल या आज एक्चुअली आज world world mental health day के लिए हमने आज निकाला।
हम्म world mental health day
तो थेरेपी से मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ है पिछले दो सालों में, मुझे चीज़ें समझ आई हैं। हम आ, हम बहुत सारी चीज़ें फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम अपने जज्बातों में बह के करते हैं, हमको आ, समझ में नहीं आता कभी कभी। और I think over therapy has really helped me a lot to understand myself.
आपकी बेटी
एक्चुअली मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं जो भी इंसान हूं मैं उससे बेहतर बनूं। ये एक्चुअली इन शॉर्ट थेरेपी है कि जो मैं इस वक्त हूं, मुझ में क्या खामियां या कमियां हैं, मैं क्या इसमें क्या बेहतर हो सकता हूं, क्या कर सकता हूं जिससे कि मैं बेहतर इंसान बनूं। ये मेरी कोशिश है।
आपकी आपकी बेटी ने भी, आयरा ने भी काफी कुछ शेयर किया था थेरेपी को लेकर और वो उस पर काफ़ी कुछ काम भी कर रही हैं। जी।
जी, I am I am really proud of Ira. वो वो एक्चुअली कई सालों से she was struggling with depression और डिप्रेशन ऐसी चीज़ है जिस जिसके लिए जिसको समझना भी बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि उसकी कोई ख़ास नज़र आने वाली वजह नहीं होती।
हम्म।
आपकी ज़िंदगी में शायद तकलीफ़ें ना हो जो आम तकलीफ़ें हम समझते हैं, लेकिन फिर भी आप डिप्रेस हो सकते हैं और आपकी ज़िंदगी एक अंधेरे की तरह हो सकती है जज्बाती तौर पे।
तो उन दिनों में जब वो उस दौर से गुजर रही थी तब आपको लगता है कि आपको ज़्यादा साथ होना चाहिए था?
जी। नहीं, तभी तो मैं उनके साथ आया। एक्चुअली ये पूरा वही दौरान है। ढाई साल पहले जब मुझे रियलाइज़ हुआ तो वो स्ट्रगल कर रही थी आयरा, और फ़ौरन मैंने उनके साथ काम करना शुरू किया।
हम्म।
उनकी जो कंपनी है गत्सू, उनके साथ जो मैंने कहा ना, मैंने फिल्में छोड़ दी थी ना, वाकई छोड़ दी थी। मैं ऑफिस जाता था आयरा के साथ और हम लोग रोज़ साथ में काम करते थे।
हम्म।
तो इनिशियल स्टेजेस में जब आयरा काम कर रही थी, मैं उनके साथ ये सब प्लानिंग कर रहे थे हम लोग कम्युनिटी सेंटर की वगैरह। तो मुझे ख़ास खुशी ये है कि आयरा जो है वो खुद इससे गुजरी हैं और ये ये एक्सपीरियंस से गुजरने के बाद, डिप्रेशन से जूझने के बाद उनका जो।